साथियों, आज का ये दौर भारत को, हर भारतवासी को एक बहुत बड़ा संदेश दे रहा है। ये समय भारत को जादा से जादा ताकतवर भारत को आत्म निर्वर बनाने का है। ये समय जात पात से उपर उठकर, छोटी छोटी बातों से उपर उठकर, राष्ट के साथ खड़े होने का समय है। पत्रकार बंदो, आप मदद, आप हमारी मदद कीजे बैया, आप हराम से, शाबाश, हाँ और, हाँ लेलीजे, लेलीजे, अरे उनको वीडियो लेनी है, लेलीजे बैया, शाबाश, वाँ आपका काम हो जाने के बाद, अगर मुझे इजाज़त देंगे, तो मैं अपनी बात शुरू करूंगा, तो आप थोड़ा नीचे होते जाए, यह कृपा करके, ताकि पीछे किसी को तकलीफ में हो, बहुत अच्छे दोस्तों मेरे, थैंक्यो, थैंक्यो भया, थैंक्यो, नह बहुत मदद करते हैं, जी, साथियों, हमें हर साल, लगातार, हर हाल में, अपनी सेनाओं को, आधूनिक बनाते ही रहना होगा, देश को आत्मनिर्फर बनाने के लिए, खुद को खपाना होगा, और ये काम, गोर परिवारवादी, गोर स्वार्थी, कभी नहीं कर सकते, जिन लोगों का हितिहास, रक्षा सौदों में कमिशन खाने का रहा हो, वो परिवारवादी, कभी भी, देश को मजबूत नहीं कर सकते, जो लोग देश की सेनाओं की जरुरत को हमेशा नजरंद्लाज करते रहे, वो परिवारवादी, देश को मजबूत नहीं कर सकते हैं, जिन लोगों का दिल देश में बम धमा के करने वाले आतंकियों के लिए दड़कता है, वो कभी देश को ससकता नहीं बनाएंगे.